हेलो गाइस, मैं हूं पूजा। स्वागत है आपका Pregnancy Tips and Information की एक और नई वीडियो में। आज की इस वीडियो में दोस्तों मैं आपको बताने वाली हूं कि प्रेगनेंसी के दौरान आपकी किन किन अंगों में सूजन आती है और इसका क्या कारण होता है, इससे बचने के लिए आप प्रेगनेंसी के दौरान क्या-क्या उपाय कर सकती हैं। वैसे तो प्रेगनेंसी के दौरान गर्भवती महिलाओं को बहुत सारी समस्याएं इस दौरान स्टार्ट हो जाती है, जैसे कि मूड स्विंग्स होना, चिड़चिड़ापन होना, उनके व्यवहार में बदलाव होना, कभी उल्टी होना, चक्कर आना, सिर दर्द होना, इसके अलावा ब्लीडिंग तक की समस्या गर्भवती महिलाओं में बन जाती है, जिससे वो और भी ज़्यादा टेंशन में आ जाती है। तनाव ऑटोमेटिकली गर्भवती महिलाओं को इस दौरान घेर सकता है। इसके अलावा भी बहुत सारे फिजिकल चेंजेस गर्भवती महिला की बॉडी में होते हैं, लेकिन इसके अलावा महिला को बहुत अधिक सूजन की समस्या महिला के चेहरे में, स्तनों में, हाथ और पैरों में, खासतौर पर पैरों में सूजन की समस्या काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाती है, जिसमें कई बार महिलाएं चिंता लेने लग जाती है कि भला ये प्रॉब्लम मुझे क्यों हो रही है, अचानक से इतनी सूजन अगर गर्भवती महिला को आ जाती है तो वो डर जाती है। तो क्या इसमें डरने की बात है? देखिए दोस्तों, आपको बता दूं कि प्रेगनेंसी के दौरान क्या होता है कि जो महिला की बॉडी होती है उसमें काफ़ी अधिक मात्रा में फ्लूइड बनता है और साथ ही आपका जो शरीर होता है वो लगभग 50% खून अधिक मात्रा में आपके शरीर में बनाता है, जो कि गर्भवती महिलाओं के लिए ज़रूरी भी है, क्योंकि गर्भ में पल रहा जो शिशु होता है उसके शारीरिक पोषण के लिए आपके शरीर में अतिरिक्त खून का बनना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। तो खून का निर्माण और आपके शरीर में तरल पदार्थ या फिर फ्लूइड की मात्रा ज़्यादा होने की वजह से आपको इस दौरान सूजन की समस्या घेर लेती है। लेकिन दोस्तों अगर ये सूजन की समस्या आपको दिन प्रतिदिन बहुत ज़्यादा बढ़ रही है तो ये कहीं ना कहीं चिंता का विषय हो जाता है। ऐसे में आपको तुरंत से अपने डॉक्टर को दिखा लेना चाहिए। लेकिन आपको बता दूं कि प्रेगनेंसी के दौरान सूजन आने की समस्या वैसे आम होती है और आम बोलचाल में इसे प्रेगनेंसी के दौरान एडिमा कहा जाता है। तो ये समस्या आपको सबसे ज़्यादा आपके पैरों में हो सकती है, आपके पैर इस दौरान सूज सकते हैं। तो प्रेगनेंसी का जैसे ही सेकंड ट्राइमेस्टर खत्म होने लगता है आपको ये समस्या बहुत ज़्यादा बनने लग जाती है। ऐसे में आप घबरा जाती है, लेकिन घबराइए मत, क्योंकि जैसे ही आपकी डिलीवरी हो जाती है तो धीरे-धीरे ये जो एडिमा की प्रॉब्लम होती है, सूजन की समस्या होती है, ये गायब होने लग जाती है। आपको कुछ प्रिकॉशंस रखने हैं, कुछ सेल्फ केयर आप इसमें कर सकती हैं जिससे कि आप इस सूजन की समस्या से निजात पा सके। तो देखिए दोस्तों, 90% महिलाओं को ये सूजन की समस्या रहती ही है, खासतौर पे जैसा मैंने बताया पैरों में। आप इस सूजन की समस्या को कम करने के लिए पैरों को गुनगुने पानी में डुबोकर कुछ देर के लिए रख लीजिए। आप चाहें तो इस पानी में नमक मिला लीजिए, ये आपको सूजन की समस्या से काफ़ी जल्दी और काफ़ी अच्छा आराम देती है। इसके अलावा एक चीज़ का आप अच्छे से ध्यान रखिए कि आपको सूजन में बहुत अधिक चलना फिरना नहीं करना है और दूसरी महत्वपूर्ण चीज़ कि इस दौरान अपने पैरों को आपको लटका कर नहीं बैठना है। कुछ एक्सरसाइज की मदद से भी आप इस सूजन की समस्या को कम कर सकते हैं।
योग और प्राणायाम भी इसमें काफ़ी अच्छा फ़ायदा आपको दे सकते हैं। प्रेगनेंसी के दौरान ब्रेस्ट में आपको सूजन बहुत ज़्यादा देखने को मिलती है। इस दौरान एक तो हार्मोनल चेंजेस और दूसरा आपके ब्रेस्ट में मिल्क प्रोडक्शन का काम इस दौरान स्टार्ट हो जाता है, तो ये सूजन आपको इस दौरान आ सकती है। हार्मोनल बदलाव के चलते दोस्तों आपके होठों में आपको सूजन देखने को मिल सकती है। इसमें आपको बिल्कुल घबराना नहीं है, धीरे धीरे ये सूजन आपके बेबी के जन्म के बाद स्वतः ही समाप्त हो जाएगी। इसके अलावा अगर आपके नाक में इस दौरान सूजन आ रही है तो भी आपको इसमें घबराना नहीं है। कई बार हो सकता है कि आपको आपकी नाक का साइज, आकार जो है वो कुछ बदला बदला सा लगेगा। हालांकि पुराने ज़माने में नाक अगर आपकी बड़ी है तो इसे बेटी होने का संकेत भी माना जाता था, लेकिन असली रीज़न इसका हार्मोनल चेंजेस ही होता है। कई बार गर्भवती महिलाओं को मसूड़ों तक में सूजन आने लग जाती है, तो ये भी हार्मोनल बदलाव की वजह से होता है। इनफैक्ट आपके जेनिटल पार्ट्स में भी आपको ज़्यादा सूजन आ सकती है, जिस वजह से आपको यूरिन डिस्चार्ज करने में भी प्रॉब्लम हो सकती है। तो ऐसे में आपको घबराना नहीं है, कुछ आप हल्की फुल्की एक्सरसाइज जरूर करिएगा, क्योंकि अगर आप बिल्कुल हिलेंगे डुलेंगे नहीं तो ये सारी कॉम्प्लिकेशंस जो है वो आपकी लगातार बनी रह सकती हैं। तो जैसे जैसे प्रेगनेंसी में आपका वजन आगे बढ़ता रहता है, आपका गर्भाशय काफ़ी अच्छा आकार ले चुका होता है, तो आपके पैरों में, पिंडलियों में आपको बहुत अधिक सूजन देखने को मिल सकती है। और कहीं ना कहीं पैरों में सूजन को लेके भी ये बात बोली जाती है कि अगर आपके garbh me shishu लड़का होता है तो आपके पैरों में सूजन लगातार बनी रह सकती है। हालांकि इसका कोई वैज्ञानिक प्रमाण तो नहीं है दोस्तों, लेकिन ऐसा जो है बड़े बुजुर्गों और जिन महिलाओं के बच्चे हो चुके हैं उन महिलाओं के एक्सपीरियंस के आधार पर ऐसी बातें कही जाती है। तो ये सारी चीज़ें सूजन के संबंध में मैंने आपको बताई है कि प्रेगनेंसी के दौरान आपके हाथ, पैरों, पिंडलियों में, मसूड़ों में, होठों में और नाक में सूजन आपको बन सकती है। तो क्या आपको करना है ये भी मैंने आपको बता दिया है। होप सो वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब और फॉलो जरूर कर दीजिएगा। Thanks for watching. फिर मिलूंगी आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then stay happy, stay healthy.